हरे कृष्णा। richaastrovision में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम फिर से एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं और वो है कि चंद्रमा यानी कि मून अगर हमारे बर्थ चार्ट में आत्माकारक प्लैनेट हो यानी कि HigestDegreePlanetInhoroscope हो तो वो किस तरह से हमारे जीवन को प्रभावित कर सकता है। और इसके साथ ही क्योंकि आत्माकारक प्लैनेट जो है वो हमारे जीवन की डीपेस्ट डिज़ायर्स को रिप्रेजेंट करता है, हमारे जीवन की सबसे गहरी इच्छाओं को भी रिप्रेजेंट करता है, तो आत्माकारक प्लैनेट जो है वो, वो किस नक्षत्र में है उसके एनालिसिस से हम ये किस तरह से जान सकते हैं कि व्यक्ति की जो सबसे गहरी इच्छाएँ हैं इस जीवन में वो कैसे और किस हद तक पूरी हो सकती हैं, वो, वो भी हम आज के इस वीडियो में उसके बारे में भी हम चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं। देखिए, आत्मकारक प्लैनेट यानी कि सोल सिग्निफिकेटर प्लैनेट जो है वो हमारे जीवन की डीपेस्ट डिज़ायर्स को रिप्रेजेंट करता है। तो जो भी ग्रह हमारे बर्थ चार्ट में हाईएस्ट डिग्री पर होगा वो ही हमारे बर्थ चार्ट में आत्माकारक प्लैनेट यानी कि सोल सिग्निफिकेटर प्लैनेट जो है माना जाएगा। तो आत्माकारक ग्रह का जो कॉन्सेप्ट है ये जैमिनी ज्योतिष से आया है और उनके अनुसार दो प्रकार के आत्माकारक माने जाते हैं। एक नैसर्गिक आत्माकारक जो कि सूर्य है सभी व्यक्तियों के लिए, और दूसरा चर आत्माकारक जो कि सभी व्यक्तियों के लिए अलग-अलग हो सकता है। और जो भी ग्रह किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में हाईएस्ट डिग्री पर होगा वो ही उसका जो है पर्सनल आत्माकारक ग्रह माना जाएगा। तो आत्माकारक ग्रह क्योंकि हमारे जीवन की डीपेस्ट डिज़ायर्स को, सबसे गहरी इच्छाओं को रिप्रेजेंट करता है, तो हमारी यही इच्छाएँ ही हमारे इस जन्म में संघर्ष की, स्ट्रगल की वजह जो है बनती हैं। तो देखिए, जब भी कोई आत्मा इस धरती पर आती है, शरीर धारण करती है, तो वो अपने साथ अपने पूर्व जन्म की बहुत सी इच्छाओं को भी लेकर आती है जिसे कि वो इस जन्म में पूरा करना चाहती है। तो हमारे बर्थ चार्ट में जो भी ग्रह हाईएस्ट डिग्री पर होता है वो उन सभी इच्छाओं को रिप्रेजेंट करता है। उस आत्माकारक ग्रह के एनालिसिस से हम उस सोल की, उस व्यक्ति की डीपेस्ट डिज़ायर्स के बारे में जान सकते हैं। तो आत्माकारक ग्रह के एनालिसिस से वो ग्रह किस हाउस में है, किस राशि में है, किस नक्षत्र में है, उसके ऊपर कितने शुभ या अशुभ ग्रहों की दृष्टि है, तो उन सब के एनालिसिस से हमें किसी भी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में बहुत बर्थ चार्ट के एनालिसिस में बहुत ज़्यादा जो है वो मदद मिलती है। हमें ये जानने में इससे बहुत मदद मिलती है कि वो जो व्यक्ति है उसकी इस जन्म में, इस जीवन में सबसे गहरी इच्छाएँ क्या हैं और वो कैसे पूरी हो सकती हैं, किस हद तक पूरी हो सकती हैं, ये हम आत्माकारक प्लैनेट जो है किस नक्षत्र में है उसके एनालिसिस से जो है ये जान सकते हैं। तो इस तरह से आत्माकारक प्लैनेट के एनालिसिस से हम किसी व्यक्ति के जीवन के बहुत गहरे रहस्यों को भी बहुत आसानी से जान सकते हैं। तो अगर हमारे बर्थ चार्ट में चंद्रमा यानी कि मून ही आत्माकारक प्लैनेट हो तो ये इसके मायने जो है हमारे जीवन में और भी अधिक बढ़ जाते हैं। ये चंद्रमा अगर किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में HigestDegreePlanetInHoroscope है तो इतना तय है कि माँ और मातृभूमि के साथ उसकी जो कार्मिक सेटलमेंट है वो इस जन्म में बहुत अधिक रहने की संभावना है। तो चंद्रमा अगर HigestDegreePlanetInHoroscope है किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में तो इतना तय है कि व्यक्ति का जो है माइंड वो ओवर ऑक्यूपाइड रह सकता है, व्यक्ति जो है वो ओवर सेंसिटिव हो सकता है और उसके एनवायरनमेंट में, उसके आसपास होने वाला छोटे से छोटा चेंज भी उसको जो है मेंटली अपसेट कर सकता है। और चंद्रमा क्योंकि जल तत्व को रिप्रेजेंट करता है तो ऐसे व्यक्ति जो हैं वो दूसरों से इमोशनल सपोर्ट जो है वो ज़रूर चाहेंगे और दूसरे लोग उनके बारे में क्या सोचते हैं इसके बारे में भी वो कॉन्शियस जो है वो रह सकते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं कि चंद्रमा जल तत्व को रिप्रेजेंट करता है, तो एक तो ऐसे लोग दूसरों से इमोशनल सपोर्ट जो है वो चाह सकते हैं और दूसरा वो अपनी लाइफ में जो है हर चीज़ को अबंडेंस में भी चाह सकते हैं। हालांकि बहुत कुछ होने के बाद भी उन्हें ऐसा लग सकता है कि जीवन में कुछ कमी सी है, और लेकिन वो हमेशा हर चीज़ को जो है अबंडेंस में ही चाहते हैं। तो अगर इस सारी सिचुएशन को अगर हम एक लाइन में कहना चाहें तो हम इस तरह से भी कह सकते हैं कि हज़ार ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। तो हालांकि चंद्रमा अगर HigestDegreePlanetInHoroscope होगा किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में तो उसकी जो डिज़ायर्स हैं वो बहुत अधिक हो सकती हैं, लेकिन व्यक्ति जो है।
वो हमेशा अपने मन के अनुसार ही काम करना चाहेगा, अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस के अकॉर्डिंग ही काम करना चाहेगा, किसी दूसरे के अकॉर्डिंग नहीं। और चंद्रमा अगर HigestDegreePlanetInHoroscope है बर्थ चार्ट में, तो ऐसे व्यक्ति जो हैं विपरीत से विपरीत परिस्थिति में भी आ, किसी प्रॉब्लम से बाहर निकलने का कोई ना कोई रास्ता जो है वो ढूंढ ही लेते हैं। तो HigestDegreePlanet यदि चंद्रमा हो तो इतना तय है कि माँ और मातृभूमि से जो है कार्मिक सेटलमेंट इस लाइफ में बहुत अधिक हो सकता है। मदर से जो रिलेशनशिप है वो बहुत इंटेंस हो सकता है और व्यक्ति जो है वो अपनी मदर और होम एनवायरनमेंट को लेकर बहुत ज़्यादा जो है प्रोटेक्टिव भी हो सकता है। ऐसे व्यक्ति ये ज़रूर चाहेंगे कि उनका घर जो है वो दुनिया का सबसे कंफर्टेबल प्लेस जो है वो होना चाहिए। तो बहुत से फ्रीडम फाइटर्स के बर्थ चार्ट के एनालिसिस के दौरान मैंने ये पाया कि उनके बर्थ चार्ट में चंद्रमा जो है वो HigestDegreePlanetInHoroscope होकर फोर्थ हाउस में प्लेस था, तो जिसकी वजह से उन्होंने चंद्रमा की इस तरह की प्लेसमेंट की वजह से उन्होंने इस जन्म में माँ और मातृभूमि के लिए जीवन भर संघर्ष किया और ऐसा करने के लिए किसी ने भी उन्हें फोर्स नहीं किया था, उन्होंने ऐसा अपनी इच्छा के साथ किया। देखिए, आत्माकारक प्लैनेट यानी कि HigestDegreePlanetInHoroscope अगर हमारे बर्थ चार्ट में कोई नेगेटिव योग बना रहा है, उसके ऊपर पाप ग्रहों की पाप ग्रहों की दृष्टि है, तो इतना तय है कि व्यक्ति को जीवन में अपनी डीपेस्ट डिज़ायर्स को पूरा करने में कड़ा संघर्ष करना पड़ सकता है। लेकिन इसके विपरीत अगर आत्माकारक ग्रह जो है वो बर्थ चार्ट में वेल प्लेस्ड है, उसके ऊपर शुभ ग्रहों की दृष्टि है और डी नाइन में वो वर्गोत्तम हो गया है या पुष्कर नवमांश में चला गया है, तो इस बात की प्रबल संभावना है कि व्यक्ति जीवन में जो है अपनी अधिकतर इच्छाओं को जो है वो पूरा कर पाएगा, अपने गोल्स को जो है वो अचीव कर पाएगा। तो अब हम जानेंगे कि चंद्रमा यदि आत्मकारक प्लैनेट हो तो उसके नक्षत्र के एनालिसिस से हम ये किस तरह से जान सकते हैं कि व्यक्ति कैसे और किस हद तक अपने जीवन में जो है अपनी डीपेस्ट डिज़ायर्स को पूरा कर पाएगा। तो देखिए, मान लीजिए किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में चंद्रमा आत्मकारक प्लैनेट है और वो बर्थ चार्ट के ग्यारहवें भाव में भरणी नक्षत्र में प्लेस्ड है।
तो देखिए, सर्वप्रथम जो ग्यारहवां भाव है वो दर्शाता है हमारे जीवन में इनकमिंग गेन्स को, प्रॉफिट्स को और हमारे सोशल सर्कल को। तो बहुत से एस्ट्रोलॉजर्स के बर्थ चार्ट में भी मैंने चंद्रमा को आत्मकारक प्लैनेट होकर ग्यारहवें भाव में प्लेस्ड पाया है। तो ग्यारहवें भाव में आत्मकारक और स्पेशली चंद्रमा का आत्मकारक ग्रह होकर प्लेस्ड होना व्यक्ति की एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को भी दर्शाता है। व्यक्ति को जीवन में जो है बहुत से लोगों की मदद जो है करने की संभावना ये प्लेसमेंट बनाती है। व्यक्ति जो है दूसरों को जो है डिस्ट्रेस के टाइम पर जो है बहुत अधिक इमोशनल सपोर्ट दे पाए ऐसी संभावना भी ये प्लेसमेंट बनाती है। तो यदि चंद्रमा आत्मकारक ग्रह होकर जो है भरणी नक्षत्र में प्लेस्ड हो ग्यारहवें भाव में, तो ये जो प्लेसमेंट है ये व्यक्ति को जो है जीवन में कड़े संघर्ष के बाद व्यक्ति अपने जीवन में गोल्स को अचीव कर पाए ऐसी स्थिति बनाती है। क्योंकि देखिए जो भरणी नक्षत्र है उसका संबंध जो है यमराज और माँ काली से है। तो ये प्लेसमेंट जो है एक तो व्यक्ति के जीवन में ट्रांसफॉर्मेशन होने की संभावना बनाती है, व्यक्ति को दूसरे लोगों की भी जीवन में जो है बहुत अधिक मदद व्यक्ति करे ऐसी संभावना भी बनती है। तो भरणी का संबंध क्योंकि यमराज और माँ काली से है, तो ऐसे व्यक्तियों की जो डीपेस्ट डिज़ायर्स हैं, भले ही वो इनकमिंग गेन्स से हों, प्रॉफिट से हों, बहुत अधिक धन अर्जित करने से संबंधित हों, या तो वो सभी डिज़ायर्स व्यक्ति की तभी पूरी हो सकती हैं जब व्यक्ति के जीवन में ट्रांसफॉर्मेशन हो, जब व्यक्ति जो है अपने आलस्य को छोड़कर अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलकर कड़ा संघर्ष करेगा, तभी उसके जीवन की जो डीपेस्ट डिज़ायर्स हैं वो पूरा होने की संभावना जो है बनती है। तो इस तरह से आत्मकारक प्लैनेट के एनालिसिस से आत्मकारक प्लैनेट किस नक्षत्र में प्लेस्ड है, आत्मकारक चंद्र किस नक्षत्र में प्लेस्ड है, उसके एनालिसिस से हम व्यक्ति के जीवन के और दूसरे बहुत से रहस्यों को भी हम जान सकते हैं। तो आखिर में मैं ये कहना चाहूँगी कि देखिए चंद्रमा क्योंकि जल तत्व को रिप्रेजेंट करता है, नरिशमेंट को रिप्रेजेंट करता है, तो अगर किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में चंद्रमा HigestDegreePlanetInHoroscope है, आत्मकारक प्लैनेट है, तो इस बात की प्रबल संभावना है कि व्यक्ति जो है दूसरों की जीवन में बहुत अधिक मदद करे, उनको डिस्ट्रेस के समय, कष्ट के समय, दुख तकलीफ़ के समय जो है उनको इमोशनल सपोर्ट दे, और ऐसा करके व्यक्ति जो है वो अपने जीवन की बहुत सी डीपेस्ट डिज़ायर्स को पूरा करने का मार्ग भी प्रशस्त कर सकता है। तो चंद्रमा क्योंकि नरिशमेंट को भी रिप्रेजेंट करता है, तो यदि चंद्रमा किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में हाईएस्ट डिग्री प्लैनेट हो, आत्माकारक प्लैन आत्माकारक प्लैनेट हो, तो ऐसे व्यक्तियों को जो है जो है जल का दान, दूध का दान, भोजन का दान जो है वो अवश्य करना चाहिए। किसी पब्लिक प्लेस पर जो है वाटर कूलर भी लगवाया जा सकता है अगर चंद्रमा किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में हाईएस्ट डिग्री प्लैनेट है तो। तो इस तरह से दूसरे लोगों की को मेंटली सपोर्ट कर कर, दूसरे लोगों को नरिशमेंट प्रदान करके व्यक्ति जो है अपने जीवन में अपने बहुत सी इच्छाओं को पूरा करने का मार्ग जो है वो प्रशस्त कर सकता है। तो ये था मेरा छोटा सा एनालिसिस। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें। हरे कृष्णा।